हेलो वीवर्स वल्कम बैक टू मैं चैनल आज मैं आपको शलवार के लिए और नेक और स्लीव के लिए ब्यूटिफुल डिजाइन बताऊंगी इसके लिए अगर आप शलवार पे लगाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको टॉप का क्लॉथ लेना होगा उसे इस तरह से टू आप शलवार का बॉटम ले लीजिए उसके राइट साइड पर उसका सिंटर मार कर लीजिए अब आप इसके सिंटर से डिजाइन लगाना शुरू करें इसे इस तरह क्रॉस में हाफ फोल्ड करने तिन फिर से फोल्ड करने ताकि एक ट्राइंगल बन जाए तिन आप इसे य पिसल स्टिच कर लीजिए इसी तरह आपको सेकेंड पीस लेना होगा तिन इसके ऊपर रखते हुए आपको इसे स्टिच करना होगा दिन सेम प्रोसेस में और एक पीस पर इसे भी इसके ऊपर रखते हुए आप स्टिच कर लें इसी तरह आपको ओवरॉल शलवार का बॉटन स्टिच करना होगा देखिए फ्रिंट्स मैंने से इस तरीखे से स्टिच कर लिया है दिन इस पर आप चाहे तो लेस लगा सकते है या पर सेम फैब्रिक की पैपिंग लगा सकते है तो मैं यहां पर लगाऊंगी लेस इसे मैं इस पर इस तरीखे से रखकर स्टिच कर लूँगी तो देखिए फ्रेंट्स मैंने लेस भी स्टिच कर ली है आप देख सकते हैं कि कितना प्यारा है डिसाइन और इस पर आप चाहे तो इसे मोती भी टाक सकते हैं और आप चाहे तो इसे डबल स्टिप्स भी बना सकते हैं देखिए मैं यहाँ पर रखकर बताऊंगी अगर आप डबल लगाएंगे तो इस तरीखे के दिखेगा देन आप स्लीव के लिए भी सीम प्रॉसस में बना लीजीए और नेक के लिए भी same process में बना लीजिए देन उस पर lace लगा लीजिए और इसके लिए आपको शलवार का cloth यूज़ करना होगा देन आप इस तरीके से मोती ठाक लीजिए इसके लिए आपको needle thread लेकर wrong side से right side पर आते हुए एक purl लेकर then right side से wrong side जाते हुए then पीछे के तरफ आप एक knot दाल लीजिए इसी तरह आपको overall sleeve पर neck पर और शलवार पर सारी परस लगाने होंगे इसी तरह में overall सारे triangles पर परस लगा लिया है तो आप देख सकते हैं कि शलवार और top कितने beautiful लग रहा है और यहां पर pearls लगाने का cost एक और यह भी है ताकि यह triangles उठकर ना आए और sleeves पर भी इसी तरह आप लगा लीजिए यहां पर आप कोई भी dress पर इस तरह से design कर सकते हैं तो अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो जरूर लाइक कीजिए शेर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तरह सकते हैं तरह सकते हैं लाद सकते हैं तरह सकते हैं सकते हैं